हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ पंद्रह मिनट में बनने वाली ये रेसिपी, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बनाना भी इजी है और यदि आप किसी को भी खिलाएंगे ना तो बिना तारीफ़ किए रह नहीं पाएगा। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक मिक्सी का जार। उस जार में क्या करेंगे, आधा कप चीनी डालना है। चीनी पीस के लेना है, इसीलिए मिक्सी के जार में डाल रहे हैं। यदि पिसा हुआ चीनी है आपके पास तो वो भी ले सकते हैं। अब क्या करेंगे, फ्लेवर के लिए इलायची डालेंगे। यदि इलायची का फ्लेवर पसंद है तो ठीक है, और नहीं पसंद है तो आप इसकी जगह सौंफ भी डाल सकते हैं या फिर बिना इलायची सौंफ का भी बना सकते हैं। तो क्या करेंगे, पीसते टाइम ही इस तरह से इसका निकाल देंगे छिलका और अच्छी तरह से पीस लेंगे कि इलायची का फ्लेवर चीनी के अंदर आ जाए। अब ये चीनी पूरी अच्छी तरह से पीस चुका है। पीसने के बाद आप देख सकते हैं एकदम मैदा की तरह लग रहा है। दूसरी तरफ क्या करेंगे, एक बाउल में एक कप मैदा लेना है। इस रेसिपी को मैदे से बनाएंगे, आप चाहें तो गेहूं का आटा से भी बना सकते हैं। अब पिसा हुआ चीनी इसमें मिक्स कर देंगे। मीठा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब इसमें डालना है दो चम्मच सूजी। सूजी से क्या होता है, थोड़ा सा दानेदार रहता है ना सूजी, तो बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है। और एक चम्मच चावल का आटा डालेंगे। चावल का आटा भी डालने से थोड़ा सा क्रिस्पी आता है, बनता है, इसीलिए डाल रहे हैं। अब मोयन के लिए इसमें क्या करेंगे, एक चम्मच घी डालेंगे। बस एक ही चम्मच डालना है, एक ही चम्मच में एकदम ये खस्ता बनेगा। और साथ में ही डाल देंगे एक चुटकी खाने का सोडा। ज़्यादा नहीं डालना है, एक ही चुटकी डालना है। बस एक चुटकी में ये आसानी से अच्छी तरह से बनेगा, फूला फूला एकदम। तो इन सभी चीज़ों को सबसे पहले सूखा ही मिक्स कर देना है। इस तरह से हाथ से रब करके मिक्स करें कि इसमें घी जो हमने खाने का सोडा डाला है वो पूरी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो मैदा में सभी चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो इसमें क्या करेंगे, छोटी कटोरी से एक कटोरी दूध डालेंगे। ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि इसमें पिसा हुआ चीनी डाला हुआ है ना, तो वो दूध को एब्जॉर्ब नहीं करेगा। तो स्टार्टिंग में आप जब डालेंगे ना तो थोड़ा सा गीला हो जाएगा, तो इस तरह से रब करके मिक्स करना है। और सूजी डाला हुआ है तो थोड़ी देर बाद ये सख्त भी हो जाएगा। अब इसमें एक बार जैसे दूध आप डालेंगे ना वैसे ही थोड़ा सा गीला हो जाएगा, तो डरने वाली कोई बात नहीं है। थोड़ी देर बाद ये अच्छी तरह से एकदम डो के फॉर्म में आ जाएगा। तो देखिए डो के फॉर्म में आ गया, सख्त भी हो गया है थोड़ा सा। तो अब इसे क्या करेंगे, इसी तरह से छोड़ देना है। तो हमने 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था। 10 मिनट में ये पूरी अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो क्या करना है, हाथ में थोड़ा सा घी लगाना है या तेल, तेल लगा के अच्छी तरह से छोटे-छोटे साइज़ की बॉल बनानी है। जितना बड़ा नींबू का साइज़ रहता है ना उसे छोटा बनाना है क्योंकि ये फूल के बड़ा हो जाएगा। तो बाकी का भी सेम इसी तरह से हम बना के रेडी कर लेंगे। तो अब इसे डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई करने के लिए क्या करना है, एक कढ़ाई में तेल गरम करना है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो जो हमने छोटे-छोटे साइज़ की बॉल बनाई थी उस बॉल को इस तरह से डाल देना है। डाल के गैस का फ्लेम स्टार्टिंग में लो रखना है।
अब इसे पलट पलट के अच्छी तरह से गोल्डन होने तक फ्राई करना है। तो स्टार्टिंग में लो फ्लेम रखें, जब हल्का सा कलर आने लगे तो फिर हाई फ्लेम कर दें। तो आप देख सकते हैं इसमें हमने खाने का सोडा डाला है तो खाने का सोडा डालने के कारण इसमें दरारें आ गई हैं, क्रैक्स आ गई हैं। क्रैक्स आने का मतलब है समझिएगा एकदम ये खस्ता बन के रेडी होगा। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब निकाल के बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, है ना एकदम ये इजी रेसिपी। जब कभी भी कुछ मीठा खाने का मन कर रहा हो तो आप आसानी से घर पे बना सकते हैं, सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। और सबसे ख़ास बात यह है कि बनाना इजी और बहुत ही ज़्यादा ज़ोरदार लगता है, खाने में टेस्टी लगता है। तो फिर इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।